साल 2019 का पहला सूरी ग्रहन रविवार को पढ़ रहा है ऐसे में जोतिश और पंचांग में अलग-अलग समय और उसके अलग-अलग प्रभाव बताये जा रहा है लखनव के जोतिशा चारी पंडित राजीव शुकला कहते हैं कि 2019 में पढ़ने वाला पहला सूरी ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा लेकिन इतका आंशिक रूप से अगनी प्रधान राशियों पर प्रभाव पढ़ सकता है ये भारत वरसमें दिरुशे नहीं है इसलिए सूतक की मानलता कही नहीं मानी जाती लेकिन शास्रों को धिखाई में रखते हुए सूतक की मानलता जरूर रखनी चाहिए इसलिए संद्यागार पांच बजे के बाप सूरी ग्रहन का सूतक भी लग रहा है 2019 का पहला सूर ग्रहन आज आधी रात से शुरू हो रहा है ऐसे में हमारे साथ आचार राजीव शुक्ला जी है जो इसके बारे में बताने वाले हैं कि इसकी किम राश्यों पर इसका क्या पभाव पड़ेगा सुर देवता का जब भी ग्रहन लगता है उसमें अगनी पधान राश्यों के उपर पभाव पारता है वैसे तो ये आंशिक ग्रहन भी है और उसके साथ साथ ये भारत वर्ष में तरश्य नहीं है लेकिन कुछ पस्चिमी देशों में और कुछ पूरोबर्ती भी परिक्रमा लिया हुए तेशों से संबंदित इसका प्रभाव देखा जाता है सुर्य होता है कालिक लगबग पांच बच्च के 25 मिनट अगले दिन यानि 6 तारिक तक मानने है वैसे कुछ पंचान के अनुसार 7 बच्च के 18 मिनट तक दिन मानने है